है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो पे lcm hcf की ये पहली क्लास लेकर आए हुए हैं जो बिल्कुल बेसिक से है और धीरे धीरे हम बेसिक से पढ़ाएँगे और आपको हाई लेवल तक पहुँचा देंगे, अर्थात शून्य से शिखर तक कह सकते हैं। चलिए यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर प्रश्नों की संख्या देखते हैं। यहाँ पर पहला नंबर हमारा स्टार्ट होता है यहाँ से और lcm hcf की पहली क्लास कह सकते हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, हर एग्जाम के लिए वीडियो आपके लिए है। lcm hcf जहाँ जहाँ आपके एग्जाम में आएगा सारे क्वेश्चंस को हम पूरा कंप्लीट करवाएँगे। पहला प्रश्न देखिए लिखा हुआ है, दो संख्याओं का मासा ग्यारह है तथा लासा छह सौ तिरानवे है, यदि एक संख्या सतहत्तर हो तो दूसरी संख्या क्या होगी। अब देखो लासा दिया गया, मासा दिया गया, एक संख्या दी गई है, तो आप लोगों ने एक फार्मूला पढ़ा होगा, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर होता है lcm इंटू hcf। ये आपने जरूर पढ़ा होगा, ठीक है ना। ये फार्मूला होता है lcm hcf में। तो अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक संख्या दी गई है और दूसरी संख्या पूछी गई है, यानी सतहत्तर मान लेते हैं पहली संख्या दी गई है और दूसरी संख्या हमको ज्ञात करना है, और lcm दिया गया है छः सौ तिरानवे, मासा दिया गया है ग्यारह। अब हम आपसे कहेंगे दूसरी संख्या बताइए, तो आप कहेंगे छः सौ तिरानवे लिखिए इंटू ग्यारह करिए और यहाँ पर सतहत्तर का भाग कर देंगे, ग्यारह सौ सतहत्तर होता है और सात नहीं है तिरसठ होता है, ठीक है ना, तिरसठ होता है, फिर सात नहीं है कितना होगा तिरसठ। यानी इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा, सी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल सवाल था। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा नंबर देखिए, यहाँ पर क्या पूछा गया है, दो संख्याओं का लासा और मासा दिया गया है, एक संख्या है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, लासा और मासा का क्या करना है, गुणा कर देना है, जैसा अभी हमने फार्मूला में बताया था। लासा गुणे मासा कर दीजिए और जो भी एक संख्या दी हो उससे आपको क्या करना है, भाग दे देना है। इतना आप कर लेंगे। और सोलह अट्ठे होता है एक सौ अट्ठाईस होता है। अब आठ से इसको काटेंगे तो आठ दूनी सोलह होता है और यहाँ पर बचेगा हमारा कितना, पाँच ए, तीन होगा, आठ चौको बत्तीस और जीरो यानी दो सौ चालीस आएगा। कहाँ पे लिखा हुआ है, विकल्प नंबर क्या होगा, बी नंबर इस प्रश्न का राइट आंसर आपका हो जाएगा। जब लासा मासा दिया हो, एक संख्या दिया हो, दूसरी संख्या निकालना हो तो इस तरीके से करेंगे, आपका जल्दी से लग जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर देखिए क्या पूछा गया है। देखिए ये सवाल थोड़ा सा हमारा बदल गया है, अच्छा सवाल है। देखिए लिखा हुआ है दो संख्याओं का लासा जो है, लासा जो है मासा का अट्ठाईस गुना है, यानी लासा जो है वो मासा का कितना है, मासा का अट्ठाईस गुना है। ऐसे आपने लिख लिया जैसे प्रश्न में बोला है। आगे लिखा हुआ है दोनों संख्याओं के लासा और मासा का योग, दोनों संख्याओं के लासा और मासा, लासा और मासा का जो योग है वो सत्रह सौ चालीस के बराबर दिया गया है। अब हम आपसे कहें कि लासा बराबर आपका अट्ठाईस एम लिखा हुआ है, यहाँ पे लिख लीजिए, तो अट्ठाईस एम यहाँ लिखेंगे, अब प्लस का एम है, अब बराबर कितना है सत्रह सौ चालीस है।
अब इसको कहेंगे उनतीस एम बराबर कितना आपका आ जाएगा, उनतीस एम बराबर सत्रह सौ चालीस। तो एम बराबर कितना आएगा, इसको देखिए सॉल्व कर लेंगे तो आपका मालूम हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए कितनी बार कट रहा है, सात छः, छः नौ चौवन, छः दूनी बारह, बारह पाँच सत्रह, यानी ये छः तो कट ही रहा, उन्नीस नहीं होता है एक सौ चौहत्तर, यानी यहाँ पर काटने के बाद साठ आएगा, यानी हम ये कह सकते हैं एम बराबर साठ आ गया। यानी दोस्तों मासा हमको पता चल गया है कितना है, साठ है। आपने मासा निकाल लिया, अब लासा भी निकल जाएगा। लासा में एम की गुणा कर देंगे तो लासा भी निकल जाएगा। पहली संख्या दी गई है तो अब आपका कॉन्सेप्ट वही है कि लासा गुणे मासा, तो मासा तो आपका साठ है। लासा की बात करेंगे तो एम यहाँ पे आ जाएगा ना साठ, तो साठ गुणे अट्ठाईस हो जाएगा। कहने का मतलब ये है, ये आपका इतना लासा है, ये मासा, लासा गुणे मासा दिया हो, अगर उनमें से कोई एक संख्या दी गई हो तो उससे क्या होता है, भाग देना होता है, उससे आपकी दूसरी संख्या पता चल जाती है। तो यहाँ पर जीरो जीरो काट लेंगे, छः चौको चौबीस होता है और चार सत्ते अट्ठाईस होता है, सात गुणे साठ कर देंगे चार सौ बीस, यानी साठ गुणे सात करेंगे चार सौ बीस क्या होगा, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा, सी नंबर। इस तरीके से आपको लगा। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए चार लिखा हुआ है, दो संख्याओं का लासा उनके मासा से पैंतालीस गुना है। यदि एक संख्या 125 हो और लासा और मासा का योग 1150 है, दूसरी संख्या कितनी होगी। देखिए उसी टाइप का ये भी सवाल है। सबसे पहले देखिए लासा जो है मासा का कितने गुना है, पैंतालीस गुना है। आगे लिखा हुआ है लासा और मासा का जो योग है वो कितना दिया गया, ग्यारह सौ पचास दिया गया। अब आप क्या करना है, लासा की जगह पैंतालीस एम रखेंगे तो आपका यहाँ पर छियालीस, पैंतालीस इधर हो जाएगा, एक एम इधर है तो कितना होगा छियालीस एम, यानी यहाँ पर आपका आएगा छियालीस एम बराबर ग्यारह सौ पचास। अब आपको क्या करना है, इसमें इसको भाग कर देंगे तो पहले देंगे भाग, देखो छियालीस का भाग देना है ग्यारह सौ पचास में, तो पहले जाएगा दो बार, दो छः का बारह और दो चौको आठ एक नौ होता है, पाँच में दो गया तीन, यहाँ पर दो, फिर ये आपका चला जाएगा पाँच बार, है ना, पाँच बार चला जाएगा। यानी दोस्तों कुल मिला के आपको इतना ध्यान देना है कि यहाँ पर ये जो भाग देने पर हमारा जो आया है, ठीक है ना, जो भाग देने पर हमारा आया है कितना आएगा, पच्चीस आएगा, कितना आएगा, पच्चीस आएगा, यानी m की वैल्यू कितनी आएगी, पच्चीस आ गई। यानी यही आपका क्या है, मासा है। आपने मासा निकाल लिया तो कॉन्सेप्ट क्या है, लासा गुणे मासा और पहली संख्या जो भी दिया उससे भाग कर देंगे तो दूसरी संख्या हमारी निकल आएगी। मासा देखिए हमें कितना दिया गया है, पच्चीस। लासा देखिए m की जगह पच्चीस रखेंगे ना तो पच्चीस गुणे कितना हो जाएगा, पैंतालीस, ये आपका क्या हो जाएगा, लासा हो जाएगा। अब लासा गुणे मासा तो हमने कर लिया, यहाँ पर जो पहली संख्या दी गई है एक सौ पच्चीस, इससे भाग कर देंगे, पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पाँच नौ पैंतालीस, नौ गुणे पच्चीस करेंगे, नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ दूनी अठारह, चार बाईस, दो सौ पच्चीस। यानी इस प्रश्न का जो सही आंसर होगा विकल्प नंबर क्या होगा, सी नंबर। तो इस तरीके के जब भी सवाल दिया हो लासा मासा का योग लासा मासा से इतने गुना है, तो आपको ऐसे ही लगाना एग्जाम में, जल्दी से आपका सवाल सॉल्व हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं।
देखो यहाँ पर भी उसी टाइप का एक सवाल है, फिर से H C F L C M का योग दिया गया है। तो सबसे पहले देखो एल सी एम उनके एच सी एफ का बारह गुना है, सवाल उसी प्रकार का लासा जो है मासा कितने गुना है, बारह गुना है। अब लासा और मासा का जो योग दिया गया है क्वेश्चन में वो कितना दिया गया है, चार सौ तीन दिया गया है। हम आपसे कहेंगे बारह एम है, एक इधर रखेंगे तो आपका हो जाएगा तेरह एम, तेरह एम बराबर चार सौ तीन, तो एम बराबर कितना आएगा, तो आप कहेंगे तेरह त्रिका उनतालीस, तेरह कम तेरह, यानी एम की वैल्यू हमको पता चल गई। लासा गुणे मासा होता है तो मासा लिखिए इकतीस और लासा आपका हो जाएगा इकतीस गुणे बारह, है ना, जो इकतीस आया यहीं पे रख देंगे और जो भी इनमें से एक संख्या दी गई है उससे भाग कर देंगे, आपका आंसर जो है आ जाएगा इकतीस त्रिका तिरानवे, तीन चौको बारह, चार एक कम चार, चार त्रिका बारह। देख रहे हैं ना कितना सिंपल सवाल था। और विकल्प नंबर क्या होगा इस प्रश्न का, आपका ए नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। अब अगला प्रश्न देखते हैं, यहाँ पर छः नंबर देखते हैं। अब ये सवाल का थोड़ा सा चेंज हमारा हो गया है, टाइप चेंज हो गया है। यहाँ पर देखिए पूछा गया दो संख्याओं का मासा सत्ताईस है जबकि उनका योग दो सौ सोलह है। पहले लासा मासा का गुना दे रहा था, अब सवाल बदल गया। अब बोला गया है इस प्रकार संख्याओं के कितने जोड़े क्या हैं, संभव हैं। देखिए कैसे लगाएंगे, जोड़े संभव है ये आपसे पूछा गया है। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि संख्याएं हमेशा याद रखिएगा, जब मासा दिया हो सत्ताईस है तो संख्याएं हमेशा आपको मान के चलना है कि पहली संख्या सत्ताईस ए है और दूसरी संख्या सत्ताईस बी है। ये चीज़ आप दिमाग में अच्छे से पहले फिट कर लीजिए। अगर मासा दस कहता तो संख्याएं हमें क्या माननी पड़ती हैं, दस ए और दस बी। जो भी मासा दिया होगा उसमें से गुणा करके संख्याएं आपको माननी है, ये याद रखिएगा। हमने मान लिया। अब इन्हीं संख्याओं का योग दिया गया है, यानी सत्ताईस ए प्लस सत्ताईस बी, सत्ताईस दोनों में से कॉमन हो जाएगा। इन्हीं का योगफल क्वेश्चन में दिया गया है दो सौ सोलह के बराबर। हम आपसे कहेंगे ए प्लस बी बराबर कितना होगा, आप कहेंगे सत्ताईस का भाग कर दीजिए, तो सत्ताईस का भाग देंगे तो आठ बार जाएगा, आठ सत्ते छप्पन, आठ दूनी सोलह, पाँच इक्कीस, यानी आठ बार आएगा। ए प्लस बी बराबर हमारा कितना आ गया, आठ आ गया। अब इतना आपने कर लिया, यहीं पर बोला गया है कितने जोड़े संभव हैं। तो देखिए ए और बी के हमें ऐसे मान सोचने हैं कि जोड़ने पर आठ आना चाहिए। आप कहेंगे इसके मान तो हम बहुत सारे बता सकते हैं। देखो एक और सात होगा, ए अगर हमारा एक होगा बी सात होगा तो भी तो आठ आ रहा है, यानी एक मान हमारा ये हो सकता है, दूसरा मान हमारा ये भी हो सकता है, तीसरा मान हमारा ये भी हो सकता है, चौथा मान हमारा ये भी हो सकता है। इसके बाद रिपीटेड होने लगेगा पाँच तीन, उससे कोई मतलब नहीं है। अब समस्या ये है कि चार प्रकार से आपके ए और बी के मान पॉसिबल हो सकते हैं, जोड़ने पर आठ आएगा। लेकिन दोस्तों याद रखिएगा, कि हमें वही संख्याओं का पेयर लेना है जिनमें दोनों में कुछ कॉमन ना हो, यानी को प्राइम नंबर लेना है, सआभास संख्या लेना है। तो सआभास संख्या तो एक हमारा ये वाला है, एक हमारा ये वाला है, इनमें से चार कॉमन हो रहा है, इनमें दो कॉमन हो रहा है, इसलिए इन दोनों को नहीं लेंगे, है ना। तो विकल्प नंबर कौन सा लगाएंगे, कितने जोड़े संभव हैं, विकल्प नंबर लगाएंगे दूसरा वाला, यानी दो नंबर, बी नंबर क्या होगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए जोड़े वाले प्रश्न आप समझ गए होंगे, अभी और कराएंगे तो और अच्छे से आपकी तैयारी हो जाएगी। अगला सवाल देखिए, दो संख्याओं का योग 275 है, मासा यानी संख्याएं हमारी क्या होंगी, 25 ए 25 बी होगी। अब इन्हीं का योग दिया गया है, 25 कॉमन ले लेंगे, ए प्लस बी। ये तो आप डायरेक्ट याद रखिए, इतना तो आपको हम लिख रहे हैं, समझा रहे हैं, एग्जाम में इतना सब नहीं लिखना है, सीधे आपको 25 का भाग इसमें दे देना है, याद रखिएगा दोनों। अब देखिए ये कॉन्सेप्ट है, आपको समझा दिया, अब आपको एग्जाम में बार बार ये नहीं लिखना है 25 ए 25 बी, सीधे 25 का भाग 275 में दे दीजिएगा, ए प्लस बी आपका निकल आएगा। ये डायरेक्ट करना है, लेकिन आपको एक बार दो बार तो बताना पड़ेगा ना कैसे करना है। यहाँ पर देखिए 25 से कम 25 और फिर 25 से कम 25, उम्मीद है ए प्लस बी बराबर ग्यारह आ गया। अब कितने जोड़े संभव हैं, तो हम आपसे कहेंगे वही नंबर लिखना है जिनमें से हमारे दोनों में कुछ कॉमन ना हो, तो एक और दस हो सकता है, है ना। और कौन सा होता है, एक दस को जोड़ेंगे तो भी तो ग्यारह आपका आएगा, है ना। इसके बाद दो और नौ होगा, है ना, दो नौ को जोड़ने पर भी ग्यारह हो रहा है। और कौन सा हो सकता है, तीन और आठ। ऐसे नंबरों का पेयर लेना है जिनमें कुछ भी कॉमन ना हो। इनमें कुछ कॉमन है तीन आठ में, दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। अगला क्या होगा, चार सात हो सकता है, है ना। अगला क्या होगा, पाँच छः। इसके बाद रिपीटेड होना होना शुरू हो जाएगा। तो इसका मतलब यहाँ पर कितने जोड़े आपको दिख रहे हैं, पाँच। तो विकल्प नंबर क्या होगा, बी नंबर। इसके बाद कोई संभव नहीं होगा, तो विकल्प नंबर क्या होगा, बी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। यहाँ पर देखिए आठ नंबर में पूछा गया है, योग दिया गया है, मासा दिया गया है। अब आपको सीधे हम बोल रहे हैं ना, ए प्लस बी आपको निकालना है, तो 528 में सीधे 11 से भाग करिए। तो 11 से भाग देंगे तो कितना आएगा, 11 चौको कितना होता है, 44 होता है, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी होता है, है ना, 48 आ गया। अब ए प्लस बी के मान कौन कौन से हो सकते हैं, एक तो वन प्लस सैंतालीस हो सकता है, दूसरा आपका क्या हो सकता है, पाँच प्लस तैंतालीस हो सकता है। ये सोचना पड़ेगा कौन कौन से आपके मान हो सकते हैं। वही नंबर लेना है जिनमें दोनों में कुछ कॉमन ना हो। सात प्लस इकतालीस हो सकता है, और क्या हो सकता है, ग्यारह प्लस सैंतीस हो सकता है, ग्यारह प्लस सैंतीस हो सकता है, और भी होंगे क्या, और देख देखते रहो जितने हों वो सब आपको लिखना है। तेरह प्लस पैंतीस हो सकता है, और यहाँ पर सत्रह प्लस इकतीस हो सकता है, फिर उन्नीस प्लस उनतीस हो सकता है, इसके बाद आपका तेईस प्लस पच्चीस हो सकता है, तेईस प्लस पच्चीस, इनमें भी कुछ कॉमन नहीं है। तो टोटल देखिए कितने हैं, चार तो इधर हैं और चार ही इधर हैं, टोटल कितने आए हैं, आठ पेयर। यानी इस प्रश्न में आंसर हमारा क्या होगा, आठ पेयर, ठीक है ना। जब उसके आधे यानी बीच बीच के नंबर बराबर संख्या में पहुंच जाइए लगभग, तो समझ जाइए अब रिपीटेशन शुरू हो जाएगा। अब इसके बाद नहीं चेक करना है, नहीं कई लोग तो सोचेंगे सर अड़तालीस से कहाँ तक सोचेंगे, जहाँ पर आपको लगे कि मिडिल नंबर में पहुँच गए हैं, समझ जाइए कि बस वहीं से आपका ख़त्म। अगला देखते हैं, यहाँ पर देखिए नौ नंबर आपसे पूछा गया है, दो संख्याओं का अंतर दिया गया है और मासा दिया गया है बारह, तो संख्याएं हमारी बारह ए बारह बी होंगी। अंतर समझ रहे हैं ना, दोनों में डिफरेंस लेंगे तो बारह ए माइनस बी बराबर चौबीस, तो ए माइनस बी बराबर कितना होगा, दो। अब देखिए अंतर वाले प्रश्नों में आपको कैसे लगाना है। अब आपको ये सोचना है कि ए और बी के ऐसे दो मान बताइए जिनमें से घटाने पर दो आए, तो आप कहेंगे तीन और एक होता है, हमने कहा बिल्कुल सही है। इसके बाद आप कहेंगे, इसके बाद आप कहेंगे पाँच में से तीन घटाएंगे तो भी दो होता है। फिर इसके बाद आप कहेंगे कि नौ में से सात घटाएंगे तो भी होता है दो। इसके बाद ग्यारह में से नौ घटाएंगे तो भी होता है। ऐसे आप करते रहेंगे ना तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी, आप नंबर नहीं बंद होंगे। कितने नंबर आप निकाल लेंगे डिफरेंस में दो के, बहुत सारे, अनगिनत, खत्म नहीं होगा। तो इसका आंसर जाएगा इनफाइनाइट के साथ। जब भी अंतर दिया हो, ध्यान दीजिएगा, अंतर दिया होगा तो फिर आपको इनफाइनाइट वाला टिक करके आना है, इस चीज़ को विशेष ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखो तो दस नंबर है ना, यहाँ पर इन्होंने अंतर तो दे रखा है, लेकिन यहाँ पर एक कंडीशन भी दे रखा है कि दोनों संख्या सौ से छोटी हो। जब कंडीशन देगा कि संख्या छोटी हो तब तो आपका आंसर निकालना पॉसिबल है। अगर ये नहीं दिया होता है तो फिर आपका आंसर नहीं निकलेगा, याद रखिएगा इस चीज़ को, इनफाइनाइट जाएगा, अनंत जाएगा। यहाँ पर देखिए दो संख्याओं का अंतर दिया गया है और मासा, तो आप कहेंगे नौ ए नौ बी दो संख्याएं हमारी हो जाएंगी और अंतर निकालेंगे तो नौ ए माइनस बी बराबर अठारह, तो ए माइनस बी बराबर कितना आएगा, यहाँ पर भी ए माइनस बी बराबर दो ही आया है। ए माइनस बी बराबर कितना आया है, दो आया हुआ है। यहाँ तक तो चलो ठीक है। अब दोनों संख्याएं सौ से छोटी होनी चाहिए, तो हमें ऐसी संख्या सोचनी है जैसे हमने मान लो हमने तीन और एक ले लिया है ना, तीन और एक ले लिया। अब दोस्तों अगर तीन की वैल्यू इस संख्या में रखोगे, अगर हमने ए मान लिया तीन है, बी मान लिया एक है, ओरिजिनल संख्याएं जो आपकी सौ छोटी होनी चाहिए, तो तीन गुणा करेंगे ना तो सत्ताईस बना लेगा, ये बना लेगा नौ, दोनों संख्या सौ छोटी यानी ये वाला पॉसिबल हो सकता है। दूसरा नंबर हमने सोचा कि पाँच और तीन भी तो हो सकता है, पाँच और तीन में भी तो अंतर दो का हो रहा है। पाँच गुणा करेंगे ना, पाँच ना पैंतालीस और तीन ना सत्ताईस, ये भी चलो ठीक है, ये भी हमारा पॉसिबल है क्योंकि सौ से छोटा है। अगला देखते हैं सात और पाँच, सात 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 नहीं है तिरसठ, पाँच नहीं है पैंतालीस, ये देखो संख्याएं बोला है ना, संख्या में इसमें गुणा करना पड़ेगा आपको दोनों में, तो ये भी तो सौ से छोटा है, ये भी पॉसिबल हो सकता है। अब अगला नंबर हमारा आएगा नौ और सात का, तो नौ का गुणा नौ में करेंगे इक्यासी आएगा। अब देखिए खतरे घंटी मंडरा रही है, नौ सत्ते तिरसठ, यानी ये भी हो गया। अब अगला नंबर बचा ग्यारह और नौ, तो ग्यारह में से नौ का गुणा करेंगे निन्यानवे। अब इसके बाद दोस्तों सौ क्रॉस कर जाएगा, यानी ओवरऑल देखा जाए तो टोटल आपके पाँच ही जोड़े संभव होंगे जो संख्याएं सौ से छोटी होंगी। कंडीशन देगा तो फिर आपका आंसर निकलेगा। तो आज चलिए दस ही प्रश्नों कवर किया है, इसके बाद अगले सेशन में अगले टाइप के प्रश्नों कवर करेंगे।